जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। तो class eleventh accounting chapter one introduction of accounting marathon class हम लोगों की स्टार्ट होने वाली है। तो एक लेक्चर एक चैप्टर, ये हमारा कॉन्सेप्ट है। एक लेक्चर में आपका एक चैप्टर क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो जब आप चैप्टर वन की बात करोगे, यानी इंट्रोडक्शन ऑफ अकाउंटिंग की बात करोगे, क्योंकि अब आपका फाइनल पेपर होने वाला है, आपका फरवरी या आ, मार्च के स्टार्टिंग में आपका पेपर स्टार्ट हो जाएगा। तो खासकर उन्हीं बच्चों के लिए जो फाइनल पेपर की क्या करने जा रहे हैं, तैयारी करने जा रहे हैं, जो फाइनल पेपर देने के लिए तैयार हो रहे हैं। तो जब आप चैप्टर वन की बात करते हो तो चैप्टर वन में आपको meaning of accounting, feature of accounting, objective of accounting, function of accounting के साथ साथ आपको difference between the book keeping and accounting and accountancy, branch of accounting, nature of accounting, user of accounting, source of the accounting information, limitation और साथ ही साथ आपका रोल ऑफ अकाउंटिंग। यानी कहने का मतलब है ये सारी चीज़ें आपको क्या करनी है, चैप्टर वन में पढ़कर जानी है आपके पेपर के लिए। वन बाय वन हम सारी चीज़ों को क्या करते हैं बेटा, पढ़ते हैं, समझते हैं। ठीक है, आपको क्या करना है कि अगर आप लाइव क्लास ले रहे हैं तो इन सबको आप इसका स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा, या फिर अगर आप कहेंगे इसका पीडीएफ देने के लिए तो आप हमारे नीचे जो नंबर दिया गया है इस नंबर पे आप हमें मैसेज कर दीजिएगा। हम आपको चैप्टर वन के साथ साथ जो जितने भी हमारे चैप्टर हैं आगे के, वो सारे चैप्टर आपको हिंदी और इंग्लिश जिस भी लैंग्वेज में आप कहेंगे उसमें हम आपको भेज देंगे। देखिए, सबसे पहले आपको नीड ऑफ अकाउंटिंग की जब हम बात करते हैं तो देखो इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन नहीं आने वाला है, what is the need of accounting, लेकिन फिर भी आप पढ़ लीजिए कि जब भी आप बिजनेस मैन की बात करते हैं तो बिजनेस मैन क्या करता है कि अपने बिजनेस के प्रॉफिट और लॉस को वो जानना चाहता है कि नहीं जानना चाहता है, प्रॉफिट और लॉस को जानना चाहता है। साथ ही साथ उसने जितना भी कैपिटल लगाया है बिजनेस में, जितना भी कैपिटल उसने लगाया है, एंड ऑफ द ईयर क्या उसकी रिटर्न हो रही है, तो उस रिटर्न को फाइंड आउट करने के लिए हमें किसका सहारा लेना पड़ता है, आपके अकाउंटिंग का सहारा लेना पड़ता है। तो अगर ये मान लीजिए एक नंबर का सवाल आ जाता है कि explain the need of accounting, तो आप सीधा कहना कि end of the year all the businessman want to know they have gain और अ लॉट, मतलब प्रॉफिट या लॉस ड्यूरिंग द ईयर, ये जितना भी प्रॉफिट जितना भी कैपिटल उन्होंने लगाया है उस कैपिटल पे उन्हें कितना रिटर्न हो रहा है। ठीक है, तो ये आपका क्या आ जाएगा, नीड ऑफ अकाउंटिंग में कंसीडर कर लिया जाएगा। साथ ही साथ देखिए जो मेन क्वेश्चन आपका है वो क्या है, एक नंबर का सवाल यहाँ से आता है कि what is the language of the business, तो आप इसका आंसर देंगे कि accounting is the language of the business. मैं आपको एक एक नंबर भी बता रहा, बताता रहूँगा कि कहाँ से आपके एक एक नंबर के सवाल यहाँ से पूछे जा सकते हैं। तो आपसे पूछेगा कि explain the language of the business या लैंग्वेज ऑफ द बिजनेस आगे डॉट डॉट डॉट, तो आप सीधा कह देना कि accounting is the language of the business.
अब इसलिए क्योंकि जब आप अकाउंटिंग की बात करते हो तो अकाउंटिंग क्या करता है, ये कम्युनिकेट करता है इंफॉर्मेशन को, और ये इंफॉर्मेशन जो कम्युनिकेट करता है वो कौन सी इंफॉर्मेशन को कम्युनिकेट करता है? कहता है the systematic process of recording, classification and summarization of the numeric business transaction. यानी जो आपका अकाउंटिंग है वो डाटा को रिकॉर्डिंग, क्लासिफिकेशन, समराइजेशन, ये तीन शब्द आप अपने दिमाग में सेट कर लीजिए। रिकॉर्डिंग, क्लासिफिकेशन और आपका क्या, समराइजेशन। जितने भी आपके बिजनेस ट्रांजैक्शन होते हैं जो कि आपके मॉनेटरी बिजनेस ट्रांजैक्शन होते हैं, उस मॉनेटरी ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड, क्लासीफाई और समराइज, ये किसके द्वारा किया जाता है? आपका अकाउंटिंग के द्वारा किया जाता है। और इसलिए किया जाता है ताकि एंड ऑफ द ईयर आपको दो चीजें पता चल सके। और दो चीजों में से सबसे पहली चीज का नाम क्या है आपका? प्रॉफिट एंड लॉस, ये पता चल सके। और प्रॉफिट एंड लॉस पता करने के लिए आपको क्या बनाना पड़ेगा? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो जब आप प्रॉफिट एंड लॉस की बात करते हो तो प्रॉफिट एंड लॉस से आपको क्या फाइंड आउट होता है? नेट रिजल्ट पता चलता है। और दूसरा आपका एस्पेक्ट क्या है? वो है आपका बैलेंस शीट। अब सवाल ये उठता है कि बैलेंस शीट से क्या पता चल सकता है? तो बेटा बैलेंस शीट से आपका फाइनेंशियल पोजीशन पता चलता है। बैलेंस शीट से आपका क्या पता चलता है? Financial position. एक नंबर का सवाल यहां से आ सकता है कि भाई नेट रिजल्ट फाइंड आउट करने के लिए हमें क्या बनाना पड़ेगा? आप आंसर क्या देंगे? प्रॉफिट, फाइनेंशियल, नेट रिजल्ट के लिए। तो नेट रिजल्ट के लिए क्या आंसर आएगा? प्रॉफिट एंड लॉस आएगा। और अगर सवाल ये आता है कि जरा बताइए फाइनेंशियल पोजीशन पता करने के लिए क्या बनाना पड़ेगा, तो आंसर क्या देंगे आप? बैलेंस शीट देंगे। इतनी बातें समझ में आ गई। अकाउंटिंग में कितनी एक्टिविटी कंसीडर की जाती हैं? तीन एक्टिविटी। पहला क्या है? रिकॉर्डिंग, दूसरा क्या है? क्लासिफिकेशन, और तीसरा क्या है आपका? समराइजेशन। बात क्लियर हो गई बेटा इतना। फिर उसके बाद अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आएगा कि explain the definition of the accounting, what is the definition of the accounting. तो जो डेफिनेशन है वो दो लोगों में से आप किसी की भी आप क्या कर सकते हो, याद कर सकते हो। चाहे तो आप आर के एंटोनियो की डेफिनेशन याद कर लो या फिर आप American Institute of Certified Public Accountant की आप डेफिनेशन क्या करो, याद कर लो। मैं आपको बताऊं सबसे इजी डेफिनेशन किसकी है, जानते हो? सबसे इजी डेफिनेशन आपकी American Institute of Certified Public Accountant की है। अब आप कहोगे सर दिख तो रही ऊपर वाली है, उसमें तीन ही लाइन है, लेकिन नीचे वाली में तो चार लाइन है। देखो चार लाइन भले है, लेकिन ये आपको फीचर ऑफ अकाउंटिंग को भी एक्सप्लेन कर देता है। अगर आप institute of chart, institute of certified public accountant की अगर आप डेफिनेशन याद कर लेते हो तो आपको डेफिनेशन के साथ साथ फीचर भी क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा। कैसे? आइए पहले इस डेफिनेशन को देखते हैं। क्या लिखा है कि accounting is the art of the recording. पढ़िए मेरे साथ, accounting is the art of recording, classification and summarization in the significant manner in the terms of the money.
फिर आगे क्या है, ट्रांजैक्शन एंड इवेंट। देखो यहाँ तक तो आपका ऑटोमेटिक ही याद है, आपको कहाँ तक, समराइजेशन तक तो मैंने अभी अभी आपको पहले ही याद करा दिया। अब आपको आगे दो लाइन और याद करनी है। क्या लिखा है, कहता है significant manner in the terms of the money, transaction and event. और फिर उसके बाद इस यहाँ पे एक लाइन क्या बोल रहा है कि which are in part at least of the financial character, यानी जो आप ट्रांजैक्शन और इवेंट रिकॉर्ड करोगे उसमें आपका फाइनेंशियल कैरेक्टर दिखना चाहिए। फाइनेंशियल कैरेक्टर का मतलब क्या है? फाइनेंशियल कैरेक्टर का मतलब है यहाँ पे पैसे से संबंधित है। आप कोई भी ट्रांजैक्शन अगर मनी में कन्वर्ट कर पा रहे हो या आप उसे मनी में क्या कर पा रहे हो, मेजर कर पा रहे हो, तो ही आप उसकी रिकॉर्डिंग, क्लासिफिकेशन और समराइजेशन करोगे। यानी जिस ट्रांजैक्शन को आप मनी में कन्वर्ट नहीं कर पा रहे हो या मनी में मेजर नहीं कर पा रहे हो तो उसकी आप रिकॉर्डिंग अपने बुक्स ऑफ Account में कर ही नहीं सकते। एग्जाम्पल, जैसे आप मान लीजिए मार्केट में गए बनाना लेने के लिए, तो आप क्या कहोगे, एक किलो बनाना दे दो या एक लीटर बनाना दे दो या एक दर्जन बनाना दे दो? एक दर्जन। यानी बनाने को मापने के लिए क्या है बेटा, कुछ ना कुछ मेजरमेंट है कि नहीं है। ठीक उसी प्रकार जब हम अकाउंटिंग में ट्रांजैक्शन को मेजर करते हैं तो ट्रांजैक्शन को मेजर करने का जो एलिमेंट होता है वो हमारा क्या होता है, मनी होता है। क्या होता है आपका बेटा जी, मनी होता है। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? तो यहाँ पे क्या लिखा है कि जो आपका फाइनेंशियल कैरेक्टर है, चाहे वो ट्रांजैक्शन को लेकर हो चाहे इवेंट को लेकर हो, एटलीस्ट वन पार्ट उसका क्या होना चाहिए, फाइनेंशियल कैरेक्टर होना चाहिए, तभी हम उसको क्या करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे। बात समझ में आ गई बेटा? अब देखो जैसे मैंने क्या कहा था कि आप डेफिनेशन याद कर लो, डेफिनेशन के साथ साथ अभी देखो फीचर भी आपको मैं याद दिला देता हूं। देखो सब दूसरा फीचर देखो क्या लिखा है, पहला भी कुछ देर बाद देखेंगे, दूसरा फीचर देखो, उससे पहले क्वेश्चन देखो क्या कहता है। अब देखो क्वेश्चन आपसे तीन तरीके से, दो तरीके से पूछ सकता है। या तो आप पूछेगा कि भैया जरा बताओ कैरेक्टर ऑफ द अकाउंटिंग, या फिर आपसे पूछेगा क्या आपका फीचर ऑफ द अकाउंटिंग, या फिर आपसे ये भी पूछ सकता है क्या कॉन्सेप्ट ऑफ द अकाउंटिंग. तो आप कंफ्यूज नहीं होना कि सर ये क्या है, कॉन्सेप्ट भी पूछेगा तो भी फीचर लिखना है, कैरेक्टर भी पूछेगा तो भी क्या लिखना है, फीचर लिखना है, और फीचर पूछेगा तो फीचर लिखना ही लिखना है। क्लियर हो गया? तो देखो पहला फीचर अभी हम कुछ देर बाद डिस्कस करेंगे, उससे पहले वो फीचर देख लेते हैं जो हम ऑलरेडी पढ़कर आ रहे हैं। मैंने क्या कहा था कि जो, अ, American Institute of Certified Accountant वाला है उसमें सबसे पहले एक पॉइंट क्या था, accounting is the art of the recording. तो देखिए यहाँ पे लिखा है कि नहीं लिखा है, क्या लिखा है, recording of the financial transaction only, financial transaction only. बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? बात समझ में आ गई। अच्छा दूसरा फीचर हमारा क्या यहाँ पे दिया है, कहता है recording in the terms of money, recording in the terms of money. Point clear हो गया बेटा। फिर उसके बाद तीसरा हमारा क्या है बेटा, फीचर क्या है हमारा, क्लासिफिकेशन। फिर अच्छा सोचो अगला फीचर क्या होगा, अगला फीचर क्या होगा? रिकॉर्डिंग, क्लासिफिकेशन, तीसरा देखो क्या यही लिखा है क्या? देखो समराइजेशन। बात समझ में आ गई? तो देखो डेफिनेशन आपने याद की, तीन फीचर ऑटोमेटिक याद हो गए, पॉइंट क्लियर हो गया। अब देखो सबसे पहले पॉइंट पे आते हैं जिसमें लिखा था कि accounting is the art as well as science. कभी-कभी इस तरीके का क्वेश्चन आपको एक्सप्लेन करने के लिए भी दे सकता है कि explain accounting is the art as well as science. देखो अकाउंटिंग आर्ट भी है और आपका साइंस भी है। अब आप कहोगे सर कैसे? देखो आर्ट का मतलब क्या होता है कि art is the technique of attending the some predetermined objective. कोई भी कार्य अगर हमें करना है तो, तो उस कार्य करने का जो आपका तरीका होता है, उस कार्य को करने का जो आपका क्या होता है बेटा, तरीका होता है, वो आपका क्या कहलाता है, आर्ट कहलाता है। जैसे मेरी क्लास में दस बच्चे अगर बैठे हैं मान लीजिए, और दस बच्चों को मैंने कहा कि चलो जाओ आप लोग, अ, सब्जी बनाओ, और सबको मैंने सेम मटेरियल दे दिया, क्या लगता है कि जो सबका स्वाद है वो एक जैसा ही रहेगा कि अलग-अलग रहेगा? अलग-अलग रहेगा। तो ठीक उसी प्रकार मतलब सबके काम करने का तरीका क्या है, अलग-अलग है ना, कि काम करने का क्या है, तरीका अलग है। तो मतलब सबका आर्ट एक है कि अलग-अलग है? अलग-अलग है, लेकिन सबका ऑब्जेक्टिव क्या था, सब्जी बनाना ही तो था। इसीलिए कहा गया है कि art is the technique to attending the some predetermined objective, यानी ऑब्जेक्टिव पहले से ही निश्चित रहता है। तो अकाउंटिंग की जब हम बात करते हैं तो अकाउंटिंग का ऑब्जेक्टिव क्या है, अभी अभी बताया, या तो नेट रिजल्ट फाइंड आउट करना या तो क्या फाइनेंशियल पोजीशन पता करना। ये दो ऑब्जेक्टिव तो हमने अभी भी पढ़ लिए थे ना। पहला क्या था, नेट रिजल्ट फाइंड आउट करना, और दूसरा क्या आपका फाइनेंशियल पोजीशन। अब नेट रिजल्ट के लिए हमें क्या बनाना पड़ेगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाना पड़ेगा। फाइनेंशियल पोजीशन के लिए हमें क्या बनाना पड़ेगा, बैलेंस शीट बनाना पड़ेगा। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? देखिए क्या लिखा है कि accounting is the art of recording, classification and summarization of the business transaction with view to, with view to ascertain the क्या, net profit and financial position, net profit and financial position of the business enterprises. इतनी बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई बेटा? अब ये तो एक्सप्लेनेशन है कि अकाउंटिंग आर्ट है, लेकिन अब एक्सप्लेनेशन हमें समझनी है कि सर अकाउंट साइंस भी है। अच्छा, साइंस का मतलब क्या होता है? साइंस का मतलब होता है collection of the principle, collection of the principle. तो क्या अकाउंटिंग में भी हमें प्रिंसिपल पढ़ने पड़ते हैं? अरे याद करो चैप्टर टू अकाउंटिंग प्रिंसिपल, चैप्टर टू अकाउंटिंग प्रिंसिपल, कई सारे प्रिंसिपल थे। तो बताओ accounting is the art as well as science हो गया कि नहीं हो गया? ऑटोमेटिक डिफाइन हो गया भाई। देखो क्या लिखा है, इन द रिस्पेक्ट ऑफ, देखिए क्या लिखा है, in the respect of the accountancy is also the science since it also the organise the body of the knowledge based on the certain specified principle and accounting standards. बताइए बेटा, अगर ये पांच नंबर में सवाल आया तो क्या आप लोग इसको लिख लेंगे कि नहीं लिख लेंगे? समझ में आ गया बाबू? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। तो ये हो गया हमारे फीचर। दूसरा फीचर हमारा क्या था? Recording of the financial transaction, मतलब जो हमारे ट्रांजैक्शन फाइनेंशियल नहीं होंगे उनकी हम रिकॉर्डिंग नहीं करेंगे। और जब हम रिकॉर्डिंग करेंगे तो किसमें करेंगे? In the terms of money में करेंगे। और फिर रिकॉर्डिंग करने के बाद हम उसको क्या करेंगे? क्लासीफाई करेंगे। और क्लासीफाई कैसे करेंगे? अरे भैया याद करो, आप क्लासिफिकेशन के लिए क्या बनाते थे? लेजर बनाते थे कि नहीं बनाते थे? वेजेस का लेजर अलग होता था, सैलरी का अलग होता था, एडमिनिस्ट्रेशन का अलग, एडमिनिस-, एडवर्टाइजमेंट का अलग होता था, कमीशन का अलग होता था, सेल्स का अलग होता था, परचेज का अलग होता था। देखो क्या लिखा है, सेपरेट अकाउंट आर ओपन, मतलब हर ट्रांजेक्शन को आप सेपरेटली क्या करते थे, ओपन करते थे कि नहीं करते थे? बात समझ में आ गई बाबू? चलो फिर आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट आपका क्या था? समराइजेशन। तो समराइजेशन तो ऑलरेडी आप पढ़ चुके हो। देखो समराइजेशन का मतलब होता है, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, pertaining presenting the classified data in the manner which is the understandable and use to the management and other user of such data. यानी समराइजेशन का मतलब ये होता है कि हमको डाटा को इस तरीके से प्रेजेंट करना है, क्लासिफाइड डाटा, ध्यान से सुनिए, क्लासिफाइड डाटा को, क्या बोला मैंने, क्लासिफाइड डाटा को इस तरीके से प्रेजेंट करना है ताकि हमारे जो यूजर हैं, हमारे जो क्या है बेटा, यूजर हैं, यूजर कौन, या तो इंटरनल या तो एक्सटर्नल, मतलब या तो मालिक होगा या तो इन्वेस्टर होगा या तो गवर्नमेंट हो गए या तो आपके पब्ल क्या कहते हैं आपके पोटेंशियल इन्वेस्टर होंगे। तो ये जो इन्वेस्टर हैं ये हमारे डाटा को समझ सके। ऐसा नहीं कि जैसे आपने देखा होगा जो डॉक्टर लोग होते हैं, कहना तो नहीं चाहिए, जो डॉक्टर लोग होते हैं उनकी राइटिंग कभी देखो, बड़ी खतरनाक राइटिंग लिखते हैं, पता नहीं क्या क्या लिख देते हैं, ऐसे ऐसे करके लिख देते हैं, चलो हो गई दवाई, सर बुखार है, अच्छा बुखार है लियो, सर पेट दर्द हो रहा है, अच्छा पेट भी दर्द है लियो, सर सर दर्द हो रहा है, अच्छा वो हो लो, क्या है ये, क्या है ये, आगे का पहला शब्द समझ में आएगा, बाकी पता नहीं क्या है। मन करता है कि साइन है कि दवाई है, लेकिन खैर उनकी भी गलती नहीं है, वो भी बड़े समझदार किस्म के होते हैं। अगर उनको दवाई लिख कर आपको दे दें तो अगली बार उनके पास जाओगे ही क्यों?
मान लो अगली बार बुखार आया तो वही दवाइयाँ नाम याद करके नहीं जाके दवाई ले लोगे। <laughs> तो डा तो डॉक्टर लोग भी बड़े समझदार होते हैं, हल्के मत लेना उन लोगों को, उनकी गलती नहीं है, वो हम लोगों को समझदार नहीं बनाना चाहते। अरे भाई तुम्हारा सर दर्द हुआ, ठीक है, तुमको दवाई पता है, किसी और की सर दर्द हुआ तो क्या तुम उसको दवाई नहीं बता दोगे? हैं? तुमको बुखार हुआ, तुमको दवाई पता है, डॉक्टर ने जो लिखा है, किसी और को बुखार हुआ तो तुम नहीं लिख दोगे? समझा करो, लॉजिकल चीजें। आओ देखो आगे बढ़ते हैं। तो देखो समराइजेशन में तीन चीजें आपको जाननी है या तीन चीजें आपको बनानी होती हैं, जिनमें सबसे पहला नाम किसका आता है आपका? ट्रायल बैलेंस का। ट्रायल बैलेंस के बाद फिर आपको क्या बनाना पड़ता है? प्रॉफिट एंड लॉस Account, और फिर उसके बाद क्या बनाना है बाबू? बैलेंस शीट। समझ में आ गया बेटा, कोई दिक्कत तो नहीं? चलो फिर उसके बाद अब देखिए ये आपका अकाउंटिंग साइकिल है। अरे सर आपने तो गोला गोला बनाया था, ये तो कुछ अलग तरीके से आ गया। अरे देखो मैंने इस बार कुछ नया करने का प्रयास किया। गोला गोला तो सब जगह है, मैंने कहा थोड़ा चौड़ा और सर्कल बना देते हैं क्योंकि इसमें कई सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। <clears throat> कैसे? देखो हमारी जो स्टार्टिंग होती है वो कहाँ से होती है? सबसे पहले यहीं से तो होती है, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन। बस मेरे पॉइंट को पढ़ के चलना, ये पूरा का पूरा आपको याद आ जाएगा। और इसमें सिर्फ एक दो क्वेश्चन का आंसर नहीं है, बल्कि तीन से चार क्वेश्चन का आंसर आपको मिल जाएगा बेटा। देखो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन और इवेंट को क्या करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं, सही है ना? क्या करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं। और आइडेंटिफाई कैसे करते हैं कि भैया ये फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है या फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन नहीं है। और जैसे ही आइडेंटिफाई हमने कर लिया, सर यस ये फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है, और मान लो नहीं तो इसके आगे कोई कहानी नहीं होगी। सर है तो है, तो एक काम करो, रिकॉर्डिंग करो। क्या करो, रिकॉर्डिंग करो। और रिकॉर्डिंग करने के बाद फिर उसे क्या करो आप, क्लासिफिकेशन करो। सर क्लासिफिकेशन के बाद क्या करो सर, समराइजेशन करो। समराइजेशन के बाद फिर क्या करो सर, एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन करो। इंटरप्रिटेशन और एनालिसिस के बाद सर क्या करो, कम्युनिकेशन करो। इतना समझ में आया? इतना समझ में आया? शुरुआत कहां से की मैंने? देखो इस बार मैंने गोला नहीं बनाया, इस बार मैंने चौड़ा चौड़ा कर दिया। सबसे पहले क्या किया, आइडेंटिफिकेशन। आइडेंटिफिकेशन किसका, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है या फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन नहीं है। आपने कहा सर है, तो एक काम करो, फिर क्या करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे। रिकॉर्डिंग के बाद क्या करेंगे, अब सवाल आता है रिकॉर्डिंग कैसे करेंगे, जर्नल एंट्री के माध्यम से करिए ना। इसके माध्यम से करिए, जर्नल एंट्री के माध्यम से करिए, या फिर आपके सामने इतनी सारी सब्सिडरी बुक हैं जिनमें सबसे पहला क्या था, cash book, purchase book, sale book, purchase return book, sale return book, bill payable book, bill receivable book, journal book, इतनी सारी है कि नहीं है? इनमें से किसी का माध्यम का आप इस्तेमाल करिए। इन माध्यम का इस्तेमाल करने के बाद जब आपने क्या कर लिया, रिकॉर्डिंग कर लिया, तो रिकॉर्डिंग के बाद क्या करोगे, क्लासिफिकेशन। और क्लासिफिकेशन किसके माध्यम से करोगे आप, लेजर के माध्यम से। और लेजर के बाद आप क्या करोगे? समराइजेशन। समराइजेशन कैसे करोगे? Trial balance, trading profit and loss account, और लास्ट क्या है आपका? Balance sheet. और देन उसके बाद एनालिसिस करो, और एनालिसिस का मतलब क्या होता है? Enabling the interested party to take the decision. मतलब इसका क्या है कि देखो एक चीज जानो, ये जो, अ, एनालिसिस है, कम्युनि-, एनालिसिस इंटरप्रिटेनिंग या कम्युनिकेशन है, ये फाइनेंशियल अकाउंटिंग नहीं बल्कि ये मैनेजमेंट अकाउंटिंग का पार्ट है। इसका पार्ट है बेटा मैनेजमेंट अकाउंटिंग का पार्ट है। फिलहाल थोड़ा सा आप जान लीजिए एनालिसिस का मतलब क्या होता है। एनालिसिस को हिंदी में क्या कहते हैं हम लोग? विश्लेषण करना। विश्लेषण करेंगे किसका? अरे भाई जो चीज हमने किया है उसी को तो हम तुलना करेंगे, उसी का तो कंपेरिजन करेंगे, वही कंपेयर करके हम पता करेंगे कि हम प्रॉफिट में हैं या फिर किसमें हैं, लॉस में है, हम ग्रोथ कर रहे हैं या अभी ग्रोथ है नहीं कर रहे हैं, भी तो देखना है हमको। पता चला पिछले साल प्रॉफिट आया था दस हजार, इस बार भी, इस बार, इस बार भी प्रॉफिट है लेकिन नौ हजार है, तो बताओ हम बढ़े हैं कि घटे हैं? प्रॉफिट पहले भी था अभी भी है, लेकिन हम घट गए हैं। क्यों? क्योंकि पहले प्रॉफिट था दस हजार, इस बार प्रॉफिट है कितना? नौ हजार। प्रॉफिट उधर भी था इधर भी है, लेकिन घटे हैं। ये कैसे पता चलेगा? एनालिसिस से। और लास्ट में फिर क्या करिए आप, कम्युनिकेट कर दीजिए। और कम्युनिकेट किसको करना है? या तो इंटरनल यूजर को या तो फिर आपके किसको? एक्सटर्नल यूजर को। बताइए बेटा समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो ये हो गया आपका क्या? अकाउंटिंग साइकिल। ठीक, चलो फिर आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे इंटरप्रिटेशन, इंटरप्रिटेशन ऑफ रिजल्ट के बारे में भी दिया है और आपका किसके बारे में दिया है? कम्युनिकेशन के बारे में भी दिया है। बात समझ में आ गई बाबू? चलो फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब अगला क्वेश्चन हमारा क्या कहता है कि what is the main objective या यूटिलिटी ऑफ द अकाउंटिंग। देखो दो तरीके से क्वेश्चन आ सकता है, या तो वो आपसे पूछेगा कि जरा बताइए ऑब्जेक्टिव क्या है, या तो वो आपसे पूछेगा यूटिलिटी। यूटिलिटी मतलब क्या? उपयोगिता ना। देखो दो तो आप पढ़ के ही आ रहे हो, ये इसको पढ़ने से पहले दो आप ऑलरेडी पढ़ के आ रहे हो। बताऊं कौन सा? बताऊं कौन सा? ये देखिए, एक तो ये पढ़ के आ रहे हो, कौन सा? Find out the financial position of the business. और क्या पढ़ के आ रहे हो? ये देखो, ये देखिए, to calculate the profit and loss. एक और याद कर लो, क्या? To systematic record of the business transaction. पहला याद हो गया, to record the systematic transaction, to keep the systematic record of the business transaction. फिर to calculate the profit and loss. फिर क्या? To find the financial position of the business. ठीक है, और फिर उसके बाद एक और पॉइंट देखिए, ये देखिए यहाँ पे टू नो द, क्या लिखा है, exact reason leading to the net profit और अ लॉस, यानी वो रीजन भी आपको बता देगा। प्रॉफिट और लॉस में आप कंपेरिजन कर रहे थे कि नहीं कर रहे थे, तो वो कंपेरिजन आपको बता देगा कि आप कि आप किस वजह से आपको प्रॉफिट हो रहा है या किस वजह से आपको क्या हो रहा है बेटा, लॉस हो रहा है। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? अच्छा, ये पॉइंट दोबारा रिपीट हो गया, छोड़ दीजिए इसको। बात इतनी समझ में आ गई। ऑब्जेक्टिव अगर किसी ने पूछा तो बता ले जाएंगे। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कहता है कि accounting perform the following major function, या आपसे एक सवाल ये भी पूछ सकता है कि what is the function of the accounting, what is the function of the accounting. तो देखो सबसे पहला फंक्शन क्या कहता है, maintaining the complete and systematic record. ऐसा नहीं लग रहा है आप लोगों को कि यही चीज बार बार तोड़ मरोड़ के लिखी जा रही है? ऐसा नहीं लग रहा है आप लोगों को? ऐसा है, ऐसा है बेटा। आप ये मत सोचिएगा कि सर, अ, तोड़ मरोड़ के बार बार वही चीज बता रहे हैं। अरे मैं नहीं बता रहा हूं, आपकी किताब बता रही है, मेरी थोड़ा ना गलती है। बस ये है कि शब्दों को, अ, समझने का जो तरीका है वो अलग-अलग यहाँ पे क्या किया गया है, एक्सप्लेन किया गया है। क्लियर हो गया बेटा? फिलहाल हमें क्या करना है, पढ़ना है, याद करना है, अच्छे नंबर लाना है, हमारा फोकस ये है। और फिर उसके बाद एलेवेंथ को अच्छे से पास करके हमें ट्वेल्थ में भी आना है, और ट्वेल्थ में आने के बाद और अच्छे से मेहनत करके और अच्छा नंबर लाना है। ठीक है, चलो आगे देखेंगे। देखो सबसे पहला फंक्शन क्या है, maintaining the complete and systematic record. भाई जर्नल एंट्री में तो हम लोग हर एक चीज को रिकॉर्ड करते हैं ना, डे बाय डे पूरा का पूरा क्या करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं। फिर उसके बाद अगला पॉइंट क्या है, रिकॉर्डिंग करने के बाद हम उसे क्या करेंगे, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाएंगे। अब आप कहोगे सर फाइनेंशियल स्टेटमेंट वही क्या प्रॉफिट एंड लॉस, वही क्या बैलेंस शीट, मैं कहूंगा एकदम सही। फाइनेंशियल स्टेटमेंट का मतलब ही क्या होता है, देखो एक नंबर का सवाल यहां से आ सकता है कि what is the financial statement, तो आप कहना सर क्या प्रॉफिट एंड लॉस और क्या आपका balance sheet, profit and loss आपका क्या और बैलेंस शीट। ठीक है बेटा। फिर उसके बाद आगे देखिए, to communicate the financial result to the various party. अच्छा वेरियस पार्टी कितने तरीके की पार्टी होती है भाई? अभी अभी आपने किसमें देखा था, अकाउंटिंग साइकिल में देखा था कि पार्टी कितने तरीके की होती है, दो तरीके की पार्टी होती है, एक आपकी इंटरनल और दूसरी आपकी क्या, एक्सटर्नल। तो हमको उनको डाटा क्या करना है, एक्सटर्नल डाटा, एक्सटर्नल पार्टी हो या इंटरनल पार्टी हो, उनको वो डाटा क्या कर देना है, ट्रांसफर कर देना है। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। फिर उसके बाद आगे क्या कहता है कि हम जो हमारे बिजनेस में एसेट्स है ना, उसको सर हम प्रोटेक्ट करेंगे। क्या बात कर रहे हो सर, अकाउंटिंग बिजनेस को भी प्रोटेक्ट करता है? बिजनेस को प्रोटेक्ट नहीं करता, बिजनेस की एसेट्स को प्रोटेक्ट करता है। सर बात तो एक ही हुई। नहीं नहीं, बात एक ही नहीं हुई, बात अलग अलग है। एसेट्स को प्रोटेक्ट करने का मतलब क्या है, जैसे मुझे पता है कि मेरी ये जमीन है, जैसे मान लीजिए मैंने एक जमीन खरीदी, एक एग्जांपल समझो, मेरी, मैंने क्या खरीदी, एक जमीन, मैंने, आ, क्या कहते हैं वो करा लिया, रजिस्टर, रजिस्ट्री करा लिया। लेकिन रजिस्ट्री कराने के बाद एक और स्टेप होता है जिसे हम लोग कहते हैं खारिज और दाखिल। ये शब्द आप लोग सुने होंगे, आगे नहीं सुने हैं तो आगे सुनेंगे। खारिज दाखिल, खारिज दाखिल का मतलब क्या होता है कि परचेजर का नाम चढ़ जाता है।
गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में, और जो सेलर का नाम रहता है उसका नाम क्या हो जाता है, कट जाता है, हट जाता है। अब जब हम आखिरी स्टेप यानी खारिज और दाखिल कर लेते हैं तो कोई भी व्यक्ति जब इंटरनेट पे ये सर्च करता है कि मेरी जमीन इस भूखंड में है, तो क्या उसका नाम आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? तो अगर कोई व्यक्ति चाहकर भी उस पर घर और बनवा ले, मैं कहता हूं बनवा ले, लेकिन बनवाने के बाद क्या होगा? अरे मेरी जमीन है, तुम कैसे बनवा लिए? और हमारे यहाँ तो योगी बाबा की सरकार है ना, बात बात पे बुलडोजर लेकर तैयार हो जाते हैं। यह तो देखो, तो बुलडोजर बुलडोजर क्या होगा, फिर से तैयार होगा। मतलब आप जब अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में आप मशीन रिकॉर्ड, जो भी आपकी एसेट्स है, चाहे टेंजिबल हो चाहे इंटेंजिबल हो चाहे करंट एसेट्स हो, जब आप उसको रिकॉर्ड करेंगे तभी तो आप उसकी पोजीशन को जान पाएंगे ना। अभी जैसे मैं, अ, जैसे क्या होता है, जब आप कभी नात रिश्तेदार में जाते हैं तो दादी दादी ओदी लोग, दादी हो नानी हो, ये लोग धीरे से पैसा डाल देते हैं। पैसा डाल देते हैं कि नहीं डाल देते? आपको नहीं पता चलता कितना डाले हैं। अब पैसा कितना डाले मुझे नहीं पता, किसी ने मुझसे पैसा निकाल लिया तो जरा बताओ क्या मुझे कुछ अफसोस होगा? मुझे जब पता ही नहीं कि मेरी जेब में कितना पैसा है, तो वो अगर वो खो भी जाता है तो मैं तो यही सोचूंगा ना, अच्छा पैसा तो था, कितना था पता नहीं, लेकिन हाँ अगर पता चल जाए कि मेरी जेब में एक लाख है और एक लाख में से अगर निकल गया एक ठो, दुख होगा कि नहीं होगा? कुछ बच्चे तो सदमा में चले जाएंगे। <laughs> खैर खैर, तो तभी पता चलेगा ना जब आप उसकी क्या किए रहोगे, रिकॉर्डिंग किए रहोगे। तो इसी वजह से जो आपकी एसेट्स होती है उसकी क्या की जाती है, प्रोटेक्शन किया जाता है। किसके द्वारा? आपके अकाउंटिंग के द्वारा। और फिर उसके बाद providing the assistant of the management. Assistant ये क्या होता है, असिस्टेंस क्या होता है बेटा? गाइड करना, गाइड करना। पहले क्या होता था, जैसे मान लीजिए आज से बीस साल पहले अगर हमको कहीं जाना होता था तो हम रास्ता पूछते थे, हे भैया फलाने घरे जाए का है, अच्छा यह चौराहा से वह चौराहा जा, दाएं घूमा बाएं घूमा, होता था नहीं होता था? होता था। लेकिन आजकल क्या चल रहा है, जीपीएस चल रहा है, एड्रेस डालो, गाड़ी आपको करंट लोकेशन शेयर करती रहेगी, यानी वो आपको असिस्ट कर रही है कि नहीं कर रही है। तो ठीक उसी प्रकार आपका जो अकाउंटिंग है वो मैनेजमेंट को असिस्ट करता है। अब सवाल ये उठता है कि सर मैनेजमेंट को कैसे असिस्ट करता है? तो मैनेजमेंट के प्लानिंग में वो हेल्प करता है, मैनेजमेंट के कंट्रोलिंग में वो हेल्प करता है, मैनेजमेंट के डिसीजन मेकिंग में वो क्या करता है बेटा, हेल्प करता है। और इसी बात पे आप ये भी जान लीजिए कि मैनेजमेंट अकाउंटिंग नाम की भी एक चीज होती है, अभी हम उसे कुछ देर में आपके साथ चर्चा करेंगे। ठीक है बेटा, अभी कुछ देर में उसके साथ हम क्या करेंगे, चर्चा करेंगे। बात क्लियर हो गई? तो आपका चौथ पांचवा फीचर, पांचवा फंक्शन क्या है, providing the assistant to management. Then उसके बाद क्या है बेटा, ट्रस्टशिप। सर ये क्या होता है? देखो एक चीज जानो, ट्रस्टशिप का मतलब क्या होता है बेटा? विश्वास ना, विश्वास ना, विश्वसनीयता। हाँ बहुत सही शब्द है, विश्वसनीयता। जैसे एक बात बताइए, मान लीजिए कि अगर कोई चीज रिकॉर्ड है, मान लीजिए आप लोगों ने एक मोबाइल लिया, ठीक है, क्या लिया आपने बेटा? एक मोबाइल लिया। आपने कहा भैया वो मोबाइल का हमको बिल दे दो। उसने कहा अरे भरोसा नहीं हमारे ऊपर, बिल मांग के तुम हमारी और अपनी दोस्ती खत्म कर रहे हो। और मोबाइल का दाम था दो लाख रुपया, मान लो एक मिनट के लिए, चलो दस हजार है, चलो दो लाख बहुत बोल दिया, दस हजार है। ईमानदारी से बताओ कितने लोग बिल लोगे और कितने लोग बिल नहीं लोगे? पहले वो बताओ जितने लोग जो बिल नहीं लेंगे, हाथ उठाओ। अरे मतलब सब लेंगे, अच्छा एक नहीं लेगा, ठीक है, नहीं दोस्त की दुकान है तो बताओ बिल लोगे, पहले बिल नहीं लेने वाले हाथ उठाओ। दोस्त की दुकान है, याद रखिए रहना। अच्छा तीन नमूने हैं क्लास के, ठीक है। अच्छा बिल लेंगे, ये बताओ बिल लेंगे, अच्छा बाकी लोग हैं, सुनो ध्यान से। एक शब्द आपने सुना होगा, ए बेटा, एक आप लोगों ने बड़ी फेमस कहावत सुनी होगी, बाप बड़ा ना भैया सबसे बड़ा रुपया। अब बताओ जितने लोग हाथ उठाए थे पहले वाले केस में, बेटा बिल लोगे कि नहीं लोगे? अच्छा अभी भी अपने स्टेटमेंट पे हो, बहुत सुंदर। किसी दिन आपका किसी दिन आपका मोबाइल खराब हुआ ना, तो आपका जो दोस्त है वो मोबाइल नहीं चेंज करेगा, बल्कि वो आ, सेंटर वाला चेंज करेगा, वो सेंटर वाला रिप्लेस करेगा। कौन? सर्विस सेंटर वाला। और सबसे पहले आपसे क्या मांगेगा? बिल लाओ मालिक, बिल लाओ मालिक। और फिर उसके बाद, फिर उसके बाद you don't have a bill, लोग तो यही कहेंगे ना ये तो चोरी का माल है, भी तो हो सकता है। या पकड़े गए आप, उसने कहा बिल दिखाओ, सर वो है ही नहीं, हो सकता है कि नहीं हो सकता है। तो इसीलिए जो आप बिजनेस कर रहे हैं तो बिजनेस में रिटर्न डॉक्यूमेंट का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हमेशा याद रखिए बेटा। आपसे एक सवाल पूछा जाएगा कि भैया रिटर्न डॉक्यूमेंट ज्यादा अच्छा होता है या ओरल डॉक्यूमेंट ज्यादा अच्छा होता है, तो बेटा आंख मूंद के किस पे आंसर देना, क्यों? क्योंकि सर विश्वसनीयता उससे कायम हो जाती है। उससे क्या हो जाती है? आपकी विश्वसनीयता कायम हो जाती है। बात समझ में आ गई? और फिर उसके बाद अगला पॉइंट देख लीजिए, अगला फंक्शन क्या है? Compliance of the legal need. Sir legal need कहां पे? भैया incometax में आपको अपना डाटा ट्रांसफर करना है, जीएसटी में, जीएसटी डिपार्टमेंट में अपना डाटा ट्रांसफर करना है, कंपनी Account के पास अपना डाटा आपको ट्रांसफर करना है। तो सीधी सी बात है, excise duty, sale tax, VAT, ऐसी जगहों पे अपना डाटा आपको शेयर करना पड़ेगा। तो ये तभी शेयर कर पाओगे ना जब आपके पास प्रॉपर रिकॉर्डिंग होगी।
और आपके पास प्रॉपर रिकॉर्डिंग नहीं है तो वो आपसे कहें लाओ डाटा लाओ, आपके पास कुछ पता ही नहीं है, आया राम गया राम वाली कहानी हो जाएगी। फिर जब पता ही नहीं कि हमारे पास कितना है तो आपके ऊपर केस लगेगा कि नहीं लगेगा, फाइन हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, हो जाएगा। तो इसीलिए आपको अपने अकाउंटिंग रिकॉर्ड को क्या करना है, अच्छे से मेंटेन करके चलना है। पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। चलिए फिर फिक्सिंग द रिस्पॉन्सिबिलिटी, सर ये क्या होता है? देखिए एक चीज जानिए, जो अकाउंटिंग होता है बेटा, अकाउंटिंग में अलग-अलग डिपार्टमेंट एक साथ काम करते हैं। आपको भी पता है एक बिजनेस में एक डिपार्टमेंट तो होता नहीं है, कई सारे डिपार्टमेंट होते हैं। जैसे हम अपनी ही कोचिंग की बात करें तो commerce डिपार्टमेंट अलग है, साइंस डिपार्टमेंट अलग है, लेकिन जब महीने का आखिरी में हम लोग जोड़ते हैं, प्रॉफिट निकालते हैं, तो दोनों डिपार्टमेंट को जोड़ लेते हैं कि नहीं जोड़ लेते? होता है कि नहीं होता है? तो अब बताओ, अगर हमने साइंस डिपार्टमेंट को दूसरे को दे रखा है तो क्या हमें उसकी रिकॉर्डिंग रखने, चेक करने का अधिकार है कि नहीं है? हंड्रेड परसेंट है। तो इसका मतलब ये है कि जो साइंस डिपार्टमेंट वाला है वो साइंस डिपार्टमेंट को अपना बुक्स ऑफ अकाउंट बनाएगा, जो commerce वाला है वो commerce वाले का बनाएगा। इससे क्या होगा कि ना तो मैं साइंस वाले डिपार्टमेंट में हस्तक्षेप कर पाऊंगा, ना ही commerce वाले में वो हमारे में क्या कर पाएंगे, हस्तक्षेप कर पाएंगे। तो ये क्या हो गया, फिक्सिंग द रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गया कि नहीं हो गया बेटा? ठीक है, समझ में आ गया। तो ये थे आपके क्या, फंक्शन ऑफ द अकाउंटिंग. ठीक है, समझ में आ गया। अब कई बार एक सवाल पूछा गया है कि what is the difference of the book keeping and the accounting. हर बार पूछा जाता है, एक बच्चा कह रहा है सर हर बार पूछा जाता है, उबिया गए हैं याद कर करके। कोई बात नहीं बेटा, एक बार फिर से पढ़ लो। देखो कुछ छोटे छोटे प्यारे प्यारे डिफरेंस हम सबसे पहले देख लेते हैं। जैसे सबसे पहला डिफरेंस है स्टेज। तो बुक कीपिंग आपका कौन सा स्टेज है? प्राइमरी स्टेज है। और ये कौन सा स्टेज है आपका? सेकेंडरी स्टेज है। ऑब्जेक्टिव की बात करेंगे तो इसका काम सिर्फ और सिर्फ systematic record of the financial transaction से है। लेकिन इसका जो ऑब्जेक्टिव है ये systematic record of business transaction के साथ साथ नेट रिजल्ट को भी बताता है और फाइनेंशियल पोजीशन को भी क्या करता है, बताता है। और साथ ही साथ डाटा को ये क्या करता है, कम्युनिकेट करता है इंटरेस्टेड पार्टी को लेकर। बात क्लियर हो गई। तीन चीजें याद रखनी है, क्या? फाइनेंशियल पोजीशन, फाइनेंशियल परफॉर्मेंस और कम्युनिकेशन। और क्या? Communication to the interested party. और फिर उसके बाद नेचर ऑफ जॉब की बात करेंगे तो इसका जॉब क्या है बेटा? रूटीन है। रूटीन का मतलब सब चल रहा है, चलता रह रहा है, चलता चलता चलता। गाना सुने हो नहीं सुने हो? चलते चलते कट जाए रास्ते, तो ये वही है। अकाउंटिंग हमेशा चल, मतलब बुक कीपिंग जो है रिकॉर्डिंग हर दिन चलती रहती है। लेकिन जब आप इसकी बात करोगे तो ये डायनेमिक नेचर का होता है। डायनेमिक नेचर का मतलब ये होता है आवश्यकता अनुसार। डायनेमिक नेचर का मतलब क्या होता है आपका? आवश्यकता के अनुसार। ठीक है भैया, समझ में आ गया।
ठीक, उसके बाद नेचर ऑफ जॉब की बात अगला क्या है, परफॉर्मेंस। परफॉर्मेंस में ये क्या आ जाएगा आपका, ये किसके द्वारा परफॉर्म किया जाता है, जूनियर स्टाफ के द्वारा, और ये किसके द्वारा परफॉर्म किया जाता है बेटा आपका, सीनियर स्टाफ के द्वारा। रिलेशन की बात करें तो यहाँ पे क्या लिखा है कि book keeping is the base, is the basic of the accounting या बेसिस ऑफ द अकाउंटिंग, यानी जो बुक कीपिंग है वो बेस है किसका, अकाउंटिंग का। जब आप इसकी बात करोगे तो अकाउंटिंग बिगेन तब होता है जब बुक कीपिंग आपका क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। बताइए इतने सारे पॉइंट समझ में आ गए कि नहीं आ गए? सर एक बात बताओ, 2 3 4 5 6 तो बता दिए, पहला नहीं बताए। पहला इसलिए नहीं बताए क्योंकि यहाँ क्या लिखा है, स्कोप। क्या लिखा है, स्कोप। स्कोप में सबसे पहले देखो, स्कोप का मतलब क्या होता है, क्षेत्र। स्कोप का मतलब क्या होता है आपका, क्षेत्र। और जब आप क्षेत्र की बात करते हो तो जरा बताओ बुक कीपिंग में क्या-क्या चीजें आएंगी? दो ही चीज तो आएगी, दो क्या चार चीज आएगी। आइडेंटिफाई करना, एक मिनट देखो, आइडेंटिफाई करना, मेजर करना, रिकॉर्ड करना, क्लासीफाई करना, चार चीजें याद करो। आइडेंटिफाई करना, मेजर करना, रिकॉर्ड करना, क्लासीफाई करना। और इसकी बात करोगे, इसकी अकाउंटिंग की, तो वहां पे आपका क्या आ जाएगा बेटा, आइडेंटिफाई तो आएगा, मेजर भी आएगा, रिकॉर्डिंग भी आएगी, क्लासिफिकेशन भी आएगा, समराइजेशन भी आएगा। क्या आएगा, समराइजेशन भी आपका क्या हो जाएगा बेटा, यहाँ पे आ जाएगा। देखो यही चीजें देखो, पहला क्या था, आइडेंटिफिकेशन, मेजरिंग, फिर क्या रिकॉर्डिंग, और फिर क्या क्लासिफिकेशन। यहां पे क्या लिखा है, कहता है कि अकाउंटिंग कहां से स्टार्ट होता है, समराइजिंग से। किससे स्टार्ट होता है, समराइजिंग से। लेकिन जब बुक कीपिंग खत्म होती है तभी तो अकाउंटिंग स्टार्ट होती है। मतलब identification, measuring, recording, classification accounting में आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? पॉइंट क्लियर हो गया बेटा। चलिए फिर अब आगे बात करते हैं किस, एक और डिफरेंस कई बार पूछा गया है कि what is the difference between the accounting and accountancy. Accounting and accountancy. तो देखो अकाउंटिंग की बात करोगे तो अकाउंटिंग में देखो फिर से क्या आएगा, recording, classification, summarising of the transaction. Accountancy में क्या आएगा सर, देखो क्या लिखा है, it is the, it is the body of the knowledge prescribing the certain rule or a principle to absorb while recording, classification and summarizing of the transaction. मतलब क्या है, देखिए अकाउंटेंसी का मतलब होता है कंप्लीट नॉलेज ऑफ अकाउंटिंग।
क्या बोला मैंने? कंप्लीट नॉलेज ऑफ अकाउंटिंग, यानी जितने भी आपके रूल और रेगुलेशन हैं उन सब के बारे में आपको जानकार होना पड़ेगा। उन सब की जानकारी ही आपकी क्या कहलाती है? अकाउंटेंसी कहलाती है। इसीलिए देखिए यहां पे क्या लिखा है, it is the body of knowledge, it is the body of knowledge prescribe the certain rule or a principle observe while recording, classification, summarizing of the transaction. और फिर उसके बाद इसका जो, अच्छा एक बात बताइए, किसका एरिया बड़ा होगा, अकाउंटिंग का या अकाउंटेंसी का? अकाउंटिंग का एरिया क्या होगा? बड़ा होगा। और अकाउंटिंग का एरिया क्या होगा आपका? छोटा। अच्छा, अकाउंटिंग किस पे डिपेंड है? बुक कीपिंग पे डिपेंड है। और अकाउंटेंसी किस पे डिपेंड है? बुक कीपिंग के साथ साथ। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? अच्छा, इसका मेन फंक्शन क्या है? मेन फंक्शन ये है कि हमको नेट रिजल्ट पता करना है और क्या पता करना है? फाइनेंशियल पोजीशन पता करना है और डाटा को कम्युनिकेट करना है टू द इंटरेस्टेड पार्टी। अच्छा, इसका काम क्या है? इसका it include the decision making function, also the basic in basic information provided by the book keeping and accounting. बताइए बेटा, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? तो दो नंबर या तीन नंबर का सवाल यहां से भी क्या किया जा सकता है, कई बार एग्जाम में पूछा जा सकता है, पूछा गया है तो आपसे भी हो सकता है, ठीक है। अब देखिए इंपॉर्टेंट, मैं इसको इंपॉर्टेंट इसलिए कहता हूं, एग्जाम में आए या ना आए, लेकिन ये आपके आने वाले सालों का एक बे-, बेस तैयार कर देता है। एक क्या तैयार कर देता है? बेस तैयार कर देता है। देखिए, आप जो पढ़ रहे हैं इस समय, जो पढ़ रहे हैं वो आप फाइनेंशियल अकाउंटिंग पढ़ रहे हैं, आगे आप कॉस्ट अकाउंटिंग पढ़ेंगे, उसके आगे मैनेजमेंट अकाउंटिंग पढ़ेंगे, उसके आगे टैक्स अकाउंटिंग पढ़ेंगे, उसके आगे सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग पढ़ेंगे। समझ में आ गया बेटा? तो अगर पूछा जाए कि what is the branches of accounting, explain the branch of accounting या सब फील्ड ऑफ अकाउंटिंग, तो बोलना कि सर जी पांच तरीके का होता है। कितने तरीके का होता है? पांच तरीके का होता है। सबसे पहले क्या है? फाइनेंशियल, जो आप पढ़ के आ रहे हो, जो डेफिनेशन आप पढ़े हो वही डेफिनेशन यहाँ पे आप क्या कर दीजिए, लिख दीजिए। चलिए पढ़ लेते हैं आपके लिए, आपकी इच्छा के लिए। तो कहता है the main purpose of this branch of accounting to record, बेटा ये, अ, टू और आर सी एक साथ लिख गया है, बल्कि यहाँ पे टू रिकॉर्ड होगा, ठीक ना। ये मत कहना कि सर एक ही में है, ये टू रिकॉर्ड है, ठीक है, टू रिकॉर्ड हो जाती है गलतियां। To record the business transaction in the systematic manner, to find the profit and loss of accounting period by preparing the profit and loss account, to present the financial position of the business by preparing the balance sheet. This branch of accounting provide the information required to the management and various other interested party. बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? बात क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? उसके बाद अगला पॉइंट है कॉस्ट अकाउंटिंग। देखिए कॉस्ट अकाउंटिंग नाम से पकड़ो, कॉस्ट का मतलब क्या होता है? लागत।
यानी किसी भी प्रोडक्ट और सर्विस को हम कितने रुपए में बना रहे हैं, उसकी टोटल कॉस्ट, उसकी पर यूनिट कॉस्ट और उस कॉस्ट को कंट्रोल करने की जो बात की जाएगी। क्या बोला मैंने बेटा? तीन चीजें मैंने बोली हैं। क्या बोला मैंने? Total cost, per unit cost, per unit cost और कॉस्ट कंट्रोल। क्या बोला मैंने? कॉस्ट कंट्रोल। ये तीन चीजें किसके द्वारा, ये, अ, तीन चीजें मैंने बोली। पहला क्या? Total cost, per unit cost और कॉस्ट कंट्रोल। ये किसके द्वारा परफॉर्म किया जाएगा? आपका कॉस्ट अकाउंटिंग के द्वारा किया जाएगा। क्लियर हो गया बेटा? अब इसी को बेस पे आप ये लिखो, the main purpose of the cost accounting to find the total cost, per unit cost of the goods and services and, uh, rendered by the business. It also eliminate the cost in advance and help in the management exercising the strike control over the cost. तीन चीजें बताई ना, और यही तीन चीजों से आपकी डेफिनेशन भी क्या हो गई, तैयार भी हो गई। बात क्लियर हो गई बेटा? अब मैनेजमेंट अकाउंटिंग की बात करते हैं। सर मैनेजमेंट अकाउंटिंग बड़ी देर से आप बोल रहे थे, तो देखो मैनेजमेंट अकाउंटिंग कितने तरीके से हेल्प करता है। अगर आपको याद हो, अगर आप फीचर पढ़ रहे थे, याद है, हम लौटते हैं वहीं पे, अगर आपको याद हो तो मैंने एक चीज़ बताई थी आपको कि प्रोवाइडिंग असिस्टेंस टू मैनेजमेंट, तो मैंने क्या कहा था, मैनेजमेंट अकाउंटिंग तीन तरीके से प्रोवाइड करता है ना, planning, controlling, planning, controlling, decision making, है ना, प्लानिंग, कंट्रोलिंग और डिसीजन मेकिंग। यही तीन चीज याद करके यहाँ पे आंसर लिखो। कैसे? कहता है the main purpose of the management accounting to <clears throat> accounting to present the accounting information, accounting to present the accounting information in such way to, क्या लिखा है, assist the management in planning. ये कंट्रोलिंग है बेटा, ठीक है, ये सी यू डबल आर ये कंट्रोलिंग है, मैं यहाँ लिख दूँ, हो जाती है गलती, नाराज नहीं होना बेटा, सर से ही गलती होती है, कंट्रोलिंग, ठीक है, controlling in the operation of the business, ठीक है बेटा, controlling in the operation of the business. बताइए समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अब इस मैनेजमेंट अकाउंटिंग में आपको क्या-क्या याद रखना है, हमें पढ़ना क्या-क्या है। देखिए management accounting this, uh, uh, technique including the ratio analysis, budgetary control, fund flow statement, cash flow statement. ये मैं आपको बता दूं, कैश क्लास ट्वेल्थ में थोड़ा सा याद देख लो, क्लास ट्वेल्थ में आपको ये फाइनेंस, ये, अ, कैश फ्लो स्टेटमेंट पढ़ना है और आपको क्या पढ़ना है, रेशियो एनालिसिस भी पढ़ना पड़ेगा। जब आप, अ, bcom में आएंगे तो बाकी ये चीज़ें पढ़ेंगे, बजटरी कंट्रोल, फंड फ्लो वो आप क्ल-, अ, bcom में पढ़ेंगे, लेकिन क्लास ट्वेल्थ में ये दो चीज़ें आपको पढ़नी है जो मैंने टिक लगाई है, रेशियो और आपका क्या, कैश फ्लो स्टेटमेंट। तो अगर दिमाग में आ जाए सर कैश फ्लो, ये मत कहना कि सर ये कोई नया चैप्टर है, नया नहीं है, पुराना है। कौन सा? मैनेजमेंट का भाग है। ट्वेल्थ में जब पढ़ोगे तो मैं ही पढ़ाऊंगा ना। अब आओ टैक्स अकाउंटिंग क्या है। देखो टैक्स हमारे देश में दो तरीके का टैक्स चलता है, एक जिसे हम कहते हैं डीटी और दूसरे को कहते हैं आईडीटी। एक पहला क्या है डीटी, दूसरा क्या है आईडीटी, डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स। <laughs> पहला क्या था? डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स। इतना ज्यादा तुम लोग मतलब हद हो गई है सर, ये क्या था, हमने नाम नहीं सुना था। <laughs> डायरेक्ट टैक्स को हम बड़े प्यार से incometax कहते हैं और इनडायरेक्ट टैक्स को हम लोग बड़े प्यार से जीएसटी भी कहते हैं। <laughs> ठीक है, याद आया? चलो आओ देखो, यही चीजें यहाँ लिखी है। कहता है this branch of the accounting use to the tax purpose called the tax accounting, income tax and GST. ठीक है बेटा, समझ में आ गया? चलो आगे देखेंगे। अब सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करते हैं। देखो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी शब्द बहुत बड़ा शब्द है ये। सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग क्या होता है? देखिए एक चीज जानिए, जो आपका बिजनेस होता है वो सोसाइटी पे डिपेंड होता है। <clears throat> सही कहा मैंने? सोसाइटी भी बिजनेस पे डिपेंड होती है। क्या मैंने सही कहा? एक ही चीज को मैं दो तरीके से कह रहा हूं। बिजनेस सोसाइटी पे डिपेंड है, सोसाइटी बिजनेस पे डिपेंड है। ठीक उसी प्रकार एक टीचर स्टूडेंट पे डिपेंड है और स्टूडेंट भी किस पे डिपेंड है, ठीक है ना। तो दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि नहीं बनती है? बनती है। अब आ जाइए बिजनेस में आइए। कहता है society provide the infrastructure and facility without the business can not be operated all. क्या ये स्टेटमेंट सही है कि गलत है? अगर सोसाइटी आपको इंफ्रास्ट्रक्चर ना दे, इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब आपको जमीन ना दे, आपको भवन बिल्डिंग बनाने के लिए मटेरियल ना दे, तो क्या आप लोग अपना बिजनेस स्टार्ट कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे ना। कोई फैसिलिटी ही ना दे, क्या आप अपना बिजनेस स्टार्ट कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। फिर क्या लिखा है? Business also has the responsible to the society. फिर कहता है there is the growing demand for report on activity which reflect the contribution of the enterprises, the enterprises to the society. हमारे देश में हर समय नई नई जिज्ञासाएं क्रिएट हो रही हैं, नई नई चीजों को हम लोग जन्म लेते हैं। हमारा जो ह्यूमन नेचर है बेटा, वो आज तक कभी भी एक चीज पर रहा ही नहीं है। जैसे आप एक मोबाइल खरीदिए आज, चार दिन के बाद नया फोन आ जाता है, आपके मन में आता है, है तेरी की, चार दिन, चार दिन रुक गए होते यार, चार दिन रुक गए होते। और वही फ़ोन जब एक साल हो जाता है तो उसमें आप जो फ़ोन जब नया आता है तो खूब केयर करते हो आप लोग ना उसकी। अरे गिरे ना, अरे बाबू है तू मेरा, बाबू है तू मेरा, ऐसा कुछ करते हो कि नहीं करते? बड़े प्यार से। और एक साल के बाद हाय भट <laughs> गिर गया, साले गिर गिर, तेरा काम ही था गिरना। होता है कि नहीं होता है? होता है। क्यों? क्योंकि हम नया फोन लेना चाहते हैं। होता है कि नहीं होता? होता है सर। लेकिन सोसाइटी क्या कहती है? सोसाइटी देखिए, सोसाइटी कंज्यूमर पे डिपेंड है, तो वो हर बार नया नया क्या करती है, प्रोडक्ट लाती है। जैसे अगर उसको कुछ नहीं मिलता, बिजनेस क्या करता है, बिजनेस अपनी नई चीज को, मतलब उसकी पुरानी चीजों को नए में परिवर्तित कर देता है। एग्जाम्पल से समझाता हूं। एक हीरो है, एक हीरो है जिनका नाम है एस आर के, नाम नहीं लूंगा, ठीक है, एस आर के। कुछ दिन पहले वो ऐड करते थे इसका, पेप्सी का करते थे, पेप्सी का, पेप्सी मतलब घूट घूट में शायद पता नहीं क्या था अपने। अच्छा, फिर उसके बाद उनके ही एक मित्र जिनका नाम था, हाँ, एस के सलमान खान, तो वो वो थम्स अप का करते थे, घूट घूट में तूफान, ठीक है। कुछ दिनों के बाद ये इस पे चले आए और ये इस पे चले आए। मतलब क्या है, मतलब क्या है, मतलब अब शाहरुख खान से अगर कोई पूछे कि सर एक बात बताओ, पहले तुम पेप्सी पीते थे? वो कहेगा हम बिल्कुल नहीं पीते थे। अच्छा आप थम्सअप पीते हो? नहीं, अब हम थम्सअप भी नहीं पीते हैं। कारण क्या है, कंपनी यही करती ही है, अपने प्रोडक्ट को, अपने प्रोडक्ट को क्या करती है, नया नया करके मार्केट में ले जाके दे देती है। क्योंकि आपको भी पता है कि अगर हम एक ही चीज को बार बार देखेंगे तो मन भर जाएगा कि नहीं भर जाएगा? भी तो देखो, मन भर जाता है कि नहीं भर जाता। खैर आगे बात ना करेंगे तो अच्छा रहेगा। ये सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी समझ में आ गई कि नहीं आ गई? चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद एक और क्वेश्चन आपके सामने आता है कि what is the nature of the accounting. तो देखो नेचर ऑफ अकाउंटिंग में जो आपने फीचर लिखा है, आप इसको फीचर ऑफ अकाउंटिंग समझ लो। अगर ये क्वेश्चन आए नेचर ऑफ अकाउंटिंग, तो आप वहां पे फीचर ऑफ अकाउंटिंग की जो मीनिंग पढ़े हैं ना भैया, वही लिख दीजिएगा। देखो आइडेंटिफिकेशन, मेजरमेंट, रिकॉर्डिंग, कम्युनिकेशन आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आ रहा है ना। फिर उसके बाद ऑर्गेनाइजिंग, सर ये ऑर्गेनाइजिंग क्या होता है? अरे ऑर्गेनाइजिंग का मतलब ऑर्गेनाइजेशन से है। ऑर्गेनाइजेशन देख लो कौन कौन सी है, बताया था ना तीन तरीके की होते हैं, सोल प्रोपराइटरशिप, पार्टनरशिप और क्या आपका company. Interested user of the party, external और इंटरनल, बताओ बताया है कि नहीं बताया है? कितनी बार बताऊं, अब इनको जरा देख लो, थोड़ा सा डिटेल देख लो। इंटरनल यूजर में किसको किसको रखा जाता है, तो देखो इंटरनल यूजर में दो लोगों को रखा गया है। पहले कौन है? ओनर और मैनेजमेंट हो गए हैं, ओनर और मैनेजमेंट। और मैनेजमेंट को आप ये भी कह सकते हो सर एम्प्लॉई।
एम्प्लॉय, ठीक है। अच्छा, एक्सटर्नल में कौन कौन है? एक्सटर्नल में कौन कौन है? देखो एक्सटर्नल में सबसे पहले पोटेंशियल इन्वेस्टर। अब आप कहोगे सर पोटेंशियल इन्वेस्टर कौन होते हैं? बेटा वो जो पैसा लगाने के बारे में सोच रहे हैं, अभी पैसा नहीं लगाए हैं, अगर पैसा लगा देते तो वो ओनर हो जाते, लेकिन अभी वो पैसा क्या कर रहे हैं, लगाने का सोच रहे हैं। जैसे मेरी क्लास में आप क्लास ले रहे हो ना, तो आप हमारे स्टूडेंट हुए। अभी आपने कहा कि सर क्लास ट्वेल्थ में अभी मेरी क्लास के और बच्चे आएंगे, तो वो पोटेंशियल स्टूडेंट हो गए। समझ में आया? आप स्टूडेंट हैं और जो आएंगे एक महीने दो महीने बाद वो क्या हो गए, पोटेंशियल इन्वेस्टर हो गए। बात समझ में आ गया? फिर उसके बाद अगले कौन है बेटा? वो लोग जो आपको छोटी अवधि या लंबी अवधि के लिए क्या देते हैं, लोन प्रोवाइड करते हैं या गुड सप्लाई करते हैं आपको, ठीक है। अब देखो यहां पर आपकी किताब में एक शब्द ये भी लिखा था, एम्प्लॉय, काट दीजिए इसे। कारण क्या है? मैनेजमेंट एम्प्लॉय ही तो होता है, किताब में से भी काट दीजिएगा। सर किताब गलत है क्या? तुम लोग खुद डिसाइड करो यार, पढ़े लिखे तुम लोग खुद हो, मैं क्यों बोलूं। आगे बताओ, अगला पॉइंट क्या है? टैक्स अथॉरिटी। क्लियर हो गया बेटा? चलिए <clears throat> अब एक क्वेश्चन और आता है, ये समझ में आ गया बेटा इंटरनल एक्सटर्नल में। अब अगला क्वेश्चन आता है आपका एडवांटेज या यूजेस ऑफ अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन, ठीक है। सबसे पहला एडवांटेज क्या है बेटा? Help in the management, in the management, business management. बताइए जरा, क्या ये स्टेटमेंट सही है कि गलत है? Helpful in the management of the business management, कैसे? प्लानिंग, कैसे? डिसीजन मेकिंग, कैसे? कंट्रोलिंग। लिख लोगे कि नहीं लिख लोगे? फिर आगे देखो, फिर कहता है providing the complete and systematic record of business. Sir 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 ये तो फीचर वाला हो गया, सही है कि गलत है? सर ये तो फीचर वाला पॉइंट हो गया, सही है कि गलत है? बताइए, फीचर में भी तो यही सब था। सर वही वाला चेप दे क्या? वही वाला चेप दे? हाँ चेप दो, कोनो दिक्कत नहीं, बस शब्द थोड़ा सा बदल दे देना। और क्या लिखना, जैसे मान लीजिए फीचर शब्द है, ध्यान से सुनो, तो वहां पे लिखना this is the first feature of, जैसे मान लो आप फीचर लिख रहे हो, क्या लिख रहे हो? फीचर, तो आप लिखना this is the first feature of the accounting. मान लो अगर आप ऑब्जेक्टिव लिख रहे हो, this is the first objective of the accounting. मान लो फंक्शन लिख रहे हो, this is the first function of the accounting. Answer वही रहेगा, खाली शब्द में थोड़ा सा क्या कर देना है, बदल देना है। आपके भी टीचर कहेंगे वाह लड़का पढ़ के आया है, उनको क्या पता कि लड़का एक ही चीज को तीन तरीके से प्रेजेंट कर रहा है। <laughs> स्मार्ट बनो बेटा। ये देखो वही चीज़ है, आ गई कि नहीं? ये देखो information regarding the profit and loss, information regarding the financial position, फिर क्या कंपैरेटिव स्टडी, और फिर क्या assessment of the tax liability, evidence of the legal matter, facility to sale of the business, helpful in the raising loan, helpful in the partnership account. बात समझ में आ गया कि नहीं आ गया बेटा? चलिए अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं लिमिटेशन की। देखो लिमिटेशन कई बार आता है कि what is the advantage and disadvantage of the accounting, चार नंबर, तो दो ठे एडवांटेज लिख देना, दो ठे डिसएडवांटेज लिख देना। देखो सबसे पहला डिसएडवांटेज क्या है कि जो अकाउंटिंग होती है बेटा वो पर्सनल जजमेंट पे कार्य करती है। किस पे कार्य करती है? पर्सनल जजमेंट पे। अब आप कहोगे सर कैसे बात कर रहे हो, अभी अभी मैंने आपको पढ़ाया था कि accounting is the art as well as science. सबका खाने बनाने का, खाना बनाने का तरीका एक था कि अलग था? पर्सनल जजमेंट आ गया कि नहीं आ गया? किसी ने प्याज पहले डाली होगी, किसी ने प्याज बाद में डाली होगी, किसी ने पीस के डाली होगी, किसी ने कुछ कुचा के डाली होगी। पर्सनल जजमेंट, तो अगर पर्सनल जजमेंट किए हो तो बेटा गलती होने का चांस है कि नहीं है? हंड्रेड परसेंट गलती होने का क्या है बेटा, चांस है। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? पहली लिमिटेशन। दूसरी लिमिटेशन क्या है कि सर हमको अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट और कंजर्वेशन के हिसाब से चलना पड़ता है, यानी साइंस ना, साइंस ना। किसी ने कहा सर सर दर्द हो रहा है, जैसे एग्जाम्पल से देते हैं, एक बच्चे ने कहा सर सर दर्द हो रहा है, मैंने कहा सेरेडॉन खाओ, खाया उसने, सही नहीं हुआ, सर सर दर्द हो रहा है, मैंने कहा अच्छा फलाने नाम की दवाई खाओ, नहीं दर्द हो रहा है, मतलब सही नहीं हुआ। फिर मैंने तीसरी दवाई बोल दी, फिर भी नहीं सही हो रहा है। मुझे पता चला कि रात में जब तुम सोते नहीं हो, ऐसे नहीं सोने से भी तो नहीं होता है, सोने ना सोने से भी तो दर्द होता है। तो वही चीज होती है कि आपके सामने एक प्री डिटरमाइन क्या दे रखा है, प्रिंसिपल दे रखा है, एक प्री डिटरमाइन रूल और रेगुलेशन दे रखा है। अरे भैया एक बात बताइए, जब नेचर ऑफ बिजनेस अलग-अलग हो सकता है तो नेचर ऑफ प्रिंसिपल भी तो अलग-अलग होगा कि नहीं होगा? बताइए मुझे, मैं दस तरीके का बिजनेस अगर है तो क्या सबके लिए रूल और रेगुलेशन एक जैसा होगा क्या? सबके लिए अलग-अलग होगा ना? तो ये कि गलत है। जैसे मेरी क्लास में मान लीजिए मैंने पार्टी दी आपको, कोई दो भटूरा खाएगा, कोई चार खाएगा, कोई पन्नी वन्नी लेकर भी आएगा, होता है कि नहीं? <laughs> चलिए खैर मजाक का पार्ट था ये। तो based on the accounting concept and <laughs> चलिए आगे देखेंगे। अच्छा, incomplete record sir, incomplete information sir, अभी तो आप कह रहे थे systematic record of business transaction. अच्छा मान लो उसमें से एक इंफॉर्मेशन मैंने धीरे से नहीं रिकॉर्ड की, मेरा पर्सनल जजमेंट से मैंने उसको रिकॉर्ड नहीं किया। एग्जाम्पल से समझाता हूं आप लोगों को बेटा, जब आप पेट्रोल पंप पे जाते हो तेल डलवाने के लिए तो वहां पे लिखा रहता है बानवे दशमलव आठ पैसा, अस्सी पैसा, तो आप उसके जगह कितना रुपया देकर आते हो? तिरानवे दे के आते ना। क्या बीस पैसा वो आपको लौटाता है? अब आप कहोगे सर अस्सी बीस पैसे से क्या होता है? अरे ठीक है, बीस पैसे से तुम्हें कुछ नहीं हुआ, लेकिन सोचो अगर यही अस्सी पैसा पेट्रोल पंप पे कम से कम पांच सौ लोग तेल डलवाएं तो बेटा सॉरी बीस पैसे गुणे पांच सौ करो, एक दिन में पांच सौ लोग डलवाते हैं और बीस पैसा एक्स्ट्रा देते हैं, तो पांच सौ गुणे बीस पैसा, पांच सौ गुणे बीस पैसा, एक सौ रुपया आ गया एक दिन का मान लो। और तीस दिन गुणे तीस, तीन हजार रुपया बेटा हो गया कि नहीं हो गया? और अगर हम रिकॉर्डिंग ना करें तो मैंने एक नॉर्मल एग्जांपल लिया आपको, अगर मैंने इसकी रिकॉर्डिंग नहीं की तो बेटा तीन हजार का डिफरेंस आ सकता है कि नहीं आ सकता है? और आपको याद हो तो जब आप लोग एक शब्द एक चैप्टर पढ़ते थे वो रिएक्टिफिकेशन एंड एरर, याद है कि नहीं याद है? एक एक पढ़ते थे आप बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट, तो वो इनकम्प्लीट रिकॉर्ड का ही तो एग्जाम्पल था वो सारा का सारा। फिर उसके बाद सर ओमिशन भी होता है, गलतियां भी हम लोग करते हैं, गलतियां करते हो, ह्यूमन हो भैया, गलती तो करोगे ही करोगे। फिर उसके बाद सर हिस्टोरिकल कॉस्ट पे हम बेस रहते हैं। हिस्टोरिकल कॉस्ट का मतलब क्या होता है? पास्ट कॉस्ट। मार्केट की करंट कॉस्ट पे हम नहीं बात करते, हम पुरानी कॉस्ट जो एक बार रिकॉर्ड कर चुके हैं उसी पर हम बात करेंगे। तो ये भी तुम्हारे लिए गलती है, गलत है कि नहीं है बेटा? आज की मार्केट की सिचुएशन बताइए ना आपकी क्या है, पहले क्या थी वो अलग बात है। किसी ने कहा पहले हमारे दादा हाथी पे चलते थे, ठीक है हाथी पे चलते थे, अच्छी बात है, आज किस पे चल रहे हो आप? साइकिल ही पे। अरे <laughs> हाथी पे चलते थे अलग बात है, आज बताओ ना, तुम पहले जमाने का लेके चल रहे हो, तुम्हारे दादा हवाई जहाज पे चलते थे, अरे आप किस पे चलते हो? यानी मार्केट पोजीशन आज की आपकी क्या है वो आप बताइए, ठीक है। फिर उसके बाद बेटा ये पॉइंट देखिए, कहता है कि अच्छा ये लिमिटेशन समझ में आ गई। पहली लिमिटेशन क्या थी कि सर पर्सनल जजमेंट रहता है, दूसरा क्या रहता है कॉन्सेप्ट और कन्वेंशन पे हम लोग बात करते हैं, इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन रहती है, ओमिशन होती रहती है और हिस्टोरिकल कॉस्ट पे हम लोग अपना डाटा रिकॉर्ड करते हैं। फिर एक क्वेश्चन आता है कि जरा बताइए जो आपकी अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन है उसका फीचर क्या है, अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन का फीचर क्या है? तो देखो सबसे पहला फीचर होता है रिलायबिलिटी, याद रखना। क्वेश्चन आएगा कि what is the feature of the financial information, what is the feature of financial information. तो सबसे पहला क्या है? रिलायबिलिटी। रिलायबिलिटी का मतलब क्या होता है? विश्वास कर लो मालिक, विश्वास करना। दूसरा क्या है? रेलेवेंस।
रेलेवेंस का मतलब क्या है? अगर 2019 का डाटा मांगे हो तो हम आपको 2019 का ही देंगे, ये नहीं कि 2020 का दे दिए। जैसे मैंने कहा क्या करते थे, क्या करते हो आप? हमारे दादा हाथी पे चलते थे, हमारे बापा, हमारे पापा शेर पे चलते, अरे घोड़ा पे चलते थे, तुम किस पे चलते हो? साइकिल ही पे। ठीक है, तो गड़बड़ाएगा कि नहीं गड़बड़ाएगा? अच्छा मैं एक बात बताऊं, अभी हमारे एक मित्र हैं, <clears throat> तो उनकी सिस्टर की शादी हुई, तो ऐसे ही जनरली सवाल ये उठता है कि भैया लड़का क्या करता है, होता है नहीं सवाल। तो मैंने भी पूछा, मैंने कहा भैया वो जो तुम्हारे जीजा हैं करते क्या हैं? तो वो अपने जीजा का छोड़ बाकी उनके पूरे खानदान का बता दिए हमको। उनके पिताजी रिटायर आईपीएस ऑफिसर हैं, मैंने कहा अच्छी बात है। उनकी माताजी रिटायर हेडमास्टर हैं, मैंने कहा बहुत अच्छी बात है। उनके जीजा पता नहीं क्या है, मैंने कहा बहुत अच्छी बात है। मैंने कहा यार मैं पूछ रहा हूँ तुम्हारे जीजा क्या करते हैं? कुछ नहीं करते। मैंने कहा मतलब? कहे अभी करेंगे, शादी के बाद करेंगे, होटल खोलेंगे। तो जरा बताइए क्या वो ये जो जानकारी इन्होंने मुझे दी, क्या ये मेरे लिए रेलेवेंस थी? नहीं थी ना। खैर रेलेवेंस मतलब रिलेट करना। फिर अंडरस्टैंडेबिलिटी, अब वो जो मुझे अगर रेलेवेंस ही नहीं रहेगा तो क्या वो मुझे समझ में आएगा? नहीं आएगा ना। चलो आगे बात करते हैं अंडरस्टैंडेबिलिटी। और फिर लास्ट क्या है आपका बेटा? कंपेयरेबिलिटी। ठीक है, ये चार फीचर आपको याद रखना है। पहला क्या है आपका? रेलेवेंस, फिर क्या है रिलायबिलिटी, फिर क्या है अंडरस्टैंडेबिलिटी, और फिर क्या है कंपेरेबिलिटी। बात समझ में आ गई बेटा? अब फिर उसके बाद एक लास्ट क्वेश्चन आपके चैप्टर वन से आता है कि what is the role of accounting, what is the role of accounting. तो पहला रोल क्या है बेटा कि अकाउंटिंग, यहां से नंबर कई बार आता है कि अकाउंटिंग क्या है, लैंग्वेज ऑफ बिजनेस है। अकाउंटिंग क्या है, हिस्टोरिकल कॉस्ट पे रिकॉर्ड किया जाता है। अकाउंटिंग क्या करता है, determine the net profit. Accounting क्या करता है, डिटरमाइन द फाइनेंशियल पोजीशन. और फिर क्या करता है, अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन वो प्रोवाइड करता है जो उनके इंटरेस्टेड यूजर होते हैं। बताइए बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? अब वो घड़ी आ गई है जिसका तुम्हें था इंतजार। तो क्लास कैसी लगी इसके बारे में आप जरूर कमेंट करिए। साथ ही साथ आपको कोई भी समस्या अगर इस चैप्टर को लेकर हुई है, अच्छा थैंक यू स्पेलिंग गलत है क्या? सही है यार, थोड़ा मॉडर्न तरीके से लिखे हैं। चलिए, तो अगर आपको कोई भी समस्या हो तो हमारे नीचे दिए गए नंबर पे आप हमें कॉल कर सकते हैं। बाकी अपना आप सभी ख्याल रखिए। क्लास ट्वेल्थ की बैच बहुत जल्दी स्टार्ट होगी। आपके पेपर ख़त्म होने के दस दिन के बाद, यानी आप ये मान के चलिए कि दो अप्रैल से हमारी क्लास ट्वेल्थ की बैच स्टार्ट हो जाएगी। तो अगर आप क्लास ट्वेल्थ हमसे जुड़ना चाहते हैं ऑफलाइन या ऑनलाइन किसी भी माध्यम से, तो आप हमारे नीचे दिए गए नंबर पे हमें कॉल कर सकते हैं। बाकी आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। जय भोलेनाथ।